नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों, जैसा कि सबको पता है कि हरियाणा बेरोजगारी में नंबर वन है और इसी बेरोजगारी को ख़त्म करने के लिए सरकार नए नए कदम उठा रही है और सरकार ने अपना लक्ष्य रखा है कि 2025 तक बेरोजगारी को ख़त्म कर देंगे हरियाणा से। और इसी के तहत दोस्तों सरकार ने घोषणा की है कि इस साल के अंत तक, यानी कि अब अक्टूबर का आप चला गया है, तो यानी कि दो महीने और हैं, तो इस साल के अंत तक दोस्तों दो लाख युवाओं को रोजगार देगी, ठीक है। और सरकार ने पिछले सात साल में पचासी हज़ार युवाओं को sarkari Naukri दी है, लेकिन इस साल के अंत तक दो लाख युवाओं को रोजगार देने का और लक्ष्य रखा गया है। वो जो रोजगार है वो किसी न किसी रूप में दिया जा सकता है, चाहे वो अलग-अलग योजनाओं के तहत। देखिए क्या कहा गया है इस पूरी खबर में, जानते हैं। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, हरियाणा में सात साल के दौरान पचासी हज़ार युवाओं को sarkari Naukri दे चुकी प्रदेश सरकार का फोकस दो हज़ार पच्चीस तक हर बेरोजगार युवक को रोजगार देने का है। इसके लिए प्रदेश सरकार ने रोड मैप भी तैयार कर लिया है, यानी कि काफ़ी कुछ करने की प्लानिंग कर रही है सरकार, ठीक है, इस बेरोजगारी को ख़त्म करने के लिए। प्रदेश सरकार इस साल के अंत तक करीब दो लाख युवाओं को रोजगार देगी, यानी कि प्रदेश सरकार का ये लक्ष्य है, ठीक है, और लक्ष्य रखकर काम करना एक अच्छी बात होती है। बाकी वर्षों में सरकारी नौकरियों के साथ साथ बेरोजगार लोगों को स्वरोजगार दिए जाएंगे। परिवार पहचान पत्रों में दर्ज जानकारी के आधार पर सरकार ऐसे तमाम युवाओं को चिन्हित करने के काम में जुट गई है जिनके पास कोई रोजगार नहीं है। अगर इसका देखा जाए तो saksham yojana में काम करने वाले या फिर एम्प्लॉयमेंट में नाम दर्ज करवाने वाले जो युवा हैं उनको इसका काफ़ी फ़ायदा मिलने जा रहा है, क्योंकि सरकार के पास उनका पहले से आंकड़ा है कि वे लोग बेरोजगार हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। बेरोजगारी दूर करने के पहले चरण में हर परिवार के एक व्यक्ति को रोजगार दिया जाएगा। सबसे अच्छी बात तो यही है कि इस महामारी के दौरान कितने लोग बेरोजगार हुए हैं कोरोना के समय में, और रोजगार का मतलब देख लीजिए कि करोड़ों, कम से कम दो ढाई करोड़ जो नौकरियां हैं वो ख़त्म हो गई थी, ये मतलब सुनने में आया था इस लॉकडाउन के दौरान, और परिवार काफ़ी गरीब हालात में चले गए हैं बहुत सारे। तो इस गरीबी को और इस महामारी से लड़ने के लिए हर घर में एक रोज़गार तो होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि अपना कम से कम अपना मिनिमम खर्चा तो निकाल सके, अपने परिवार का पढ़ाई का शिक्षा का जो है खर्चा चला सकें। देखिए, मुख्यमंत्री मनोहर लाल का मानना है कि हर किसी को sarkari Naukri नहीं दी जा सकती, इसलिए छोटी जोत वाले किसानों को आय बढ़ाने तथा उनके परिवार के बेरोजगार सदस्यों को रोजगार देने के लिए मत्स्य पालन और मधुमक्खी पालन और पशुपालन से जोड़ा जाएगा। पशुओं, खासकर गाय, भैंस और बकरियों की डेयरी खोलने के लिए सरकार इन युवाओं को ऋण तक मुहैया कराएगी। सरकार हर जिले में हर हत हर हित स्टोर खोलने की तरफ भी आगे बढ़ रही है। आपको पता भी है अब सत्तर से इकहत्तर, हाँ यहाँ पर इन्होंने दिया है कि इकहत्तर जो हर हित स्टोर भी अब खोले गए थे, ठीक है। और पूरे प्रदेश में करीब पाँच हज़ार हर हित स्टोर खोलने की योजना है। तीन दिन पहले ही मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने इकहत्तर हरी हर हित स्टोर को की है जो शुरुआत की थी। हरियाणा एग्रो इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन के चेयरमैन राकेश दौलताबाद ने आत्मनिर्भर भारत की जगह आत्मनिर्भर हरियाणा का यह जो है कॉन्सेप्ट मुख्यमंत्री मनोहर लाल और को और जो कृषि मंत्री जेपी दलाल के सामने रखा है, जिसे तुरंत मंजूरी मिल गई है। अब शहरों में दस हज़ार की आबादी पर एक और गांव में तीन हज़ार की आबादी पर एक एक हरहित स्टोर खुलेगा, जिनमें एक ही छत के नीचे साठ से अधिक कंपनियों के 550 से अधिक प्रोडक्ट बिक्री के लिए उपलब्ध होंगे। मुख्यमंत्री की माने तो एक हरहित स्टोर से चार से दस लोगों तक को जो है रोजगार मिलने की संभावना है, ठीक है। और पाँच हज़ार हरित स्टोर खुलने के बाद इनकी संख्या बढ़ाई जा सकती है। इसके अलावा प्रदेश सरकार गांव व शहरों में वीटा के बूथ, हैफेड के जो भंडार होते हैं वो और सहायता स्वयं सहायता समूह के द्वारा तैयार किए जाने वाले स्पेशल आउट आउटलेट खोलने को लेकर गंभीर है। हरहित स्टोर पर स्वयं सहायता समूहों द्वारा तैयार किए जाने वाले प्रोडक्ट बिक्री के लिए रखे जाएंगे, ठीक है। गांव में स्वयं सहायता समूह होते हैं, सबको पता है, महिलाओं के होते हैं, ठीक है, जो अलग अलग प्रोडक्ट बनाती हैं। इससे गांव व शहरों में महिलाओं के लिए भी रोजगार के अवसर बढ़ेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो मुख्यमंत्री की जो हरियाणा की जो पहल है परिवार पहचान पत्र, उसी के जरिए दोस्तों ये मैक्सिमम काम होगा, क्योंकि उसमें जिस परिवार ने जितनी इनकम दिखा रखी है उसी को वेरीफाई करके सब सभी योजनाओं का लाभ पहुंचाने की कोशिश की जाएगी। तो ये एक अच्छा जो है लक्ष्य रखा है सरकार ने कि बेरोजगारी किसी भी तरह से कम हो सके, बहुत ही अच्छी बात है। रोज़गार होना चाहिए, हो सकता है कोई भी प्राइवेट हो या फिर गवर्नमेंट हो, रोज़गार बहुत ज़रूरी है आज के समय में महंगाई और बेरोज़गारी को देखते हुए। अगर सरकार इस तरह का कोई भी काम करती है तो एक सराहनीय काम होगा दोस्तों। तो ये खबर थी। अगर आप भी चाहते हैं एजुकेशन से संबंधित, भर्तियों से संबंधित, चाहे वह dc rate की है या फिर परमानेंट जॉब है, saksham yojana है, सभी प्रकार की खबरें हम इस चैनल पर समय पर लेकर आते रहते हैं। इसके लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.